हलो दोस्तो नमस्कार सास्रिया काल सारा नुमेतर फोती बहुत बहुत प्यार आज मैं आपके लिए कुछ लगाने वाली चीज नहीं बताने आई हूँ क्योंकि आप लोग के कॉमेंट आरते कि दी बॉडी अंदर से बहुत जारा टॉक्सिस हो चुकी है हम क्या करें कि बॉड मैं लेकर आगी हूँ आपके लिए मेरा मौनिंग रूटीन जो कि मैं रेगुलर तॉर पर करती हूँ और मौनिंग ही नहीं मैं इसको जब भी खाना खाती हूँ उसके बाद में भी बार मैं इसको बना के रखती हूँ और शाम को जिस वक्त नाष्टे का टाइम होता है वर रेगुलर दे लाउफ, जो हमारे घर में रहते हो खाता है वही जाइन असमें इसको फ्रेस्ट उसका टै 뉴ल है तो गुदाति हमारी जैलिवे करेंगे की बाडी को भी बिख्राई निकालेगे वह चैन। कच्रा होगा उसको यह निकालेगा किस प्रकार से बनाना है चलिए देखें आज के इस सिंपल पानी को बनाने के यानि की ड्रिंक को बनाने के लिए हमें लेने हैं कुछ टुकुड़े कुकंबर यानि की खीरे के खीरे में पाए जाते हैं मिनिरल्स, निट्रिशन, एंटि ऑक्सिडेंट जो हमारे स्किन के एक्सिसिव ओयल को खतम करते हैं ड्राइनस को हटाते हैं हमारे पोर्स को क्लीन करते हैं तो अगर हम इनको ड्रिंक करते हैं तो वो हमारे स्किन के लिए अंदर से बहुत अच्छा का कोई इसके साथ में हम इसमें परिध करेंगे एक विटामिनी इक आवोत मुर्स औह प्रुट हें की आपके डेजे सिस्टम को भी हमभल करता है आपके बर्एफ की हेल्थ को शत्रुफ करता है आपके सिकन को डिदा आपके कालरी जो कि आपके नहीं सारी कालरी corrects साथ में मैं इसमें डाल रही हूँ एक निम्भू कटा हुआ जिसको की हलका से मैंने निचोर दिया है ताकि उसका जितना भी जूसी सा इसली इस पानी में हमें मिल जाए और एक गिलास पानी में भरके रख रही हूँ इसको मैं 2 गंटे तक इस ही छोड़ दोगी क्योंकि ड्रिंक करने के पहले 2 जो भडुए भन्टे वह हमें देना है अनकि फ़र्मेशन के लिए उसके बाद में आप आप इसको पी सकते हैं जब आप खाना कहते है जैसे आफ्टर नूण का आपने खाना घाया उसके बाद में एक पर दुकिता हे एक पीन पर एक बाद इसी सामान के साथ में गिलास को बर भर के रगते हो जो कि मैं रात को खाना खाने के बाद भी इसको पीती हूं तो आप भी सेम चीज कर सकते हैं ज़रूरी निये क्वारा कट करें एक दिन के लिए लिए इतना काफी रहता है कितना सिंपल यह ड्रिंख होता है, जिसको की हम घर पे बना सकते हैं, बहुत असानी से पांच मिनिट पे ड्रिंख बनता है, और इसको आपको दो घंटे पहले बना के रखना है, जब भी आपको इसको पीना है, मैं सजेस करूँगी, अगर आप दोपहर में जैसे एक से गेड़ के बीच में या एक से दो के बीच में अगर लंच करते हैं तो उसके दो भंटे बाद का आपको टाइम रखना है इस ड्रिंक को पीने का यानि कि चार बजे के आसपास आपको ये ड्रिंक का एक गिलास पानी ज़रूर पीना कि बहुत सारी प्रॉबलम को भी आपकी बॉड़ी में से निकाल देगा तो आपको इस ड्रिंक को पीना ज़रूर चाहिए क्योंकि ये ड्रिंक्स ऐसे होते हैं जिनको कि आपको मार्किट से नहीं खरीदा है आपको खुद घर बनाना है हलका सा आपको कड़वापन लगेग हो इसी तरह की हेल्दी ड्रिंक सो जानने के लिए कॉमेंट ज़रूर करेगा नेक्स्ट रेमेडी में बहुत जल्दी बना के लिए क्या होंगी अगर आपको पसंद होगा तो मैं मेरे डेली का रूटीन जो कि मैं खाने पीने में लेती हूँ आप लोग के साथ शेर ज़रू मिलते हैं नेक्स्ट रेमेडी के साथ में फिर से बाबाई टेक केर से यू